डियर स्टूडेंट, आप सभी जो हैं खास करके तैयार हो जाइए। आज हम लोकल सेल्फ गवर्नमेंट पढ़ने वाले हैं, यानी कि यदि आप जो हैं खास करके रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स के आपके एग्जाम हो, और सबसे महत्वपूर्ण आज का लेक्चर है विलेज डेवलपमेंट ऑफिसर जो यूपी का है, और साथ ही आरओ रिव्यू ऑफिसर का जो मेंस में जीएस का पार्ट है वो, और इसके अलावा इनके अलावा जो है खास करके सारी स्टेट पीएससी, साथ ही यूजीसी नेट में पॉलिटिकल साइंस, और साथ ही अगर हम बात करें तो आप लोग चाहे किसी भी छोटे एग्जाम, चाहे वो यूपी पुलिस की हो या किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से, इन सारे एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से, और साथ ही यूपी दरोगा जो कि बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है UPSI, इन सारी परीक्षाओं के लिए जो है आज हम पढ़ेंगे स्थानीय सरकार। तो बच्चों जो स्थानीय सरकार हम पढ़ेंगे, ये जो है इंडियन पॉलिटी का एक ऐसा पार्ट है जहां से सवाल परीक्षा में निश्चित पूछे जाते हैं। तो देखिए बच्चों, मैंने बताया था कि हिंदुस्तान की जो हमारा देश है इंडिया, भारत, इस भारत की बात करें तो इसमें तीन पार्ट होते हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट, राज्य स्टेट गवर्नमेंट, ठीक है, और तीसरा हो रहा है स्थानीय सरकार। स्थानीय सरकार इसको कहते हैं लोकल सेल्फ गवर्नमेंट। यानी कि भारत की बात कर रहा हूं तो भारत में पूरे देश की सरकार केंद्र सरकार, सभी राज्यों की अपनी सरकार राज्य सरकार, और साथ ही एक राज्य के भीतर गांव और शहर। तो स्थानीय सरकार में दो चीजें हो रही हैं, एक हो रहा है गांव, यानी कि या तो हमारे देश में गांव है या फिर क्या है शहर। तो जो गांव है और दूसरा क्या है शहर। तो इस गांव के लिए हमारे यहाँ पर बनी है ग्राम पंचायत, ठीक है, विलेज पंचायत, ग्राम पंचायत। और जो शहर है बेटा इसके लिए बनाई है हमने नगर पालिका, म्युनिसिपालिटी, नगर पालिका। तो ये सिस्टम आज हम देखने वाले हैं स्थानीय सरकार का। अब बेटा इस पार्ट की अगर हम बात करें स्थानीय सरकार की, तो स्थानीय सरकार यानी कि गांव और शहर की सरकार, ग्राम पंचायत और नगर पालिका। ये शासन जो है बेटा देखो, अगर ये केंद्र सरकार जो है पूरे भारत पर नियंत्रण करती, यानी ये दोनों सरकार होती नहीं है, ना राज्य होती ना स्थानीय सरकार, ये दोनों नहीं होती तो ये शासन होता एकात्मक। कौन सा हो जाता? एकात्मक, यूनिटरी। लेकिन ये जो है राज्य भी है, स्थानीय है, और साथ में केंद्र और राज्य भी है, तो यहां पर जो शासन हो रहा है ये हो गया है भारत का शासन जो है ये है संघात्मक, फेडरल। कौन सा है? फेडरल, यानी संघात्मक। अब बेटा यहां पर स्थानीय सरकार और यानी कि सरकार के पास केंद्र सरकार तो है भारत में, लेकिन शासन एकात्मक नहीं है। कौन सा है? संघात्मक। यानी कि भारत के संविधान ने जो काम करने की शक्ति दी है, काम करने की शक्ति वो केंद्र को दी है, राज्य को दी है, और किसको दी है? स्थानीय सरकार को। तो ये जो है स्थानीय सरकार, सबसे पहले अगर हम बात करें तो शासन का, किसका?
शासन का विकेंद्रीकरण। विकेंद्रीकरण, बेटा एक वर्ड यूज किया है मैंने, विकेंद्रीकरण, यानी कि डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ रूल, यानी कि जो काम करने की जो शक्तियाँ हैं उसको बांटने का काम कर रही है। यानी कि हमने गाँव और शहर में स्थानीय सरकार बनाकर हमारा जो शासन है, सरकार का जो शासन है, उसका विकेंद्रीकरण किया है। यानी कि इसका जो केंद्रीकरण था, यानी कि सिर्फ एक ही केंद्र सरकार के पास नहीं, डायरेक्ट संसद से नहीं, हमने गाँव शहरों तक जो है शासन की इकाइयों को स्थापित किया, सरपंच बनाए, अध्यक्ष बनाए और शासन का क्या किया, विकेंद्रीकरण किया। दूसरा, ये जो देता है सहभागिता मूलक, सहभागिता मूलक, सहभागिता मूलक का अर्थ होता है पार्टिसिपेटरी, सहभागिता मूलक लोकतंत्र। अगर सहभागिता मूलक लोकतंत्र का मतलब होता है साथ में भाग लेना, किसमें, लोकतंत्र में, यानी जनता के शासन में। तो स्थानीय शासन जो है, शासन का विकेंद्रीकरण है, साथ ही क्या है, सहभागिता मूलक लोकतंत्र का भी एक कहीं ना कहीं जो है ये पार्ट है, यानी कि उसका भी है। और साथ ही अगर हम बात करें यहाँ पर, तो ये जो है खास करके कहीं ना कहीं शासन जो है उसके विकेंद्रीकरण के द्वारा गाँव और शहर को जो है खास करके और नीचे के स्तर से ऊपर तक लाने की एक कवायद भी है। तो चलिए आज देखते हैं हम स्थानीय सरकार तो शासन का विकेंद्रीकरण, सहभागिता मूलक। तो ग्राम पंचायत और नगर पालिका, गाँव में ग्राम पंचायत और शहर में क्या है, नगर पालिका। बच्चों इसकी हिस्ट्री जानते हैं स्थानीय सरकार की। तो जब हमारा देश आजाद नहीं हुआ उससे पहले अंग्रेज थे, अंग्रेजों से पहले राजा महाराजा हुआ करते थे। आपने देखा होगा हमारे देश में <clears throat> हिंदू धर्म के अंदर कई सारे वेदा लिखे गए, ऋग्वेद, यजुर्वेद। तो ऋग्वेद के समय गाँव और शहरों की अगर बात करें तो उस समय एक सभा और समिति हुआ करती थी और जो गाँव के निवासी थे उन्हें ग्रामिक कहा जाता था। इसके बाद यदि हम बात करें तो जो खास करके चोल और विजयनगर साम्राज्य हुआ तो वहाँ पर गाँव के लिए, इस ग्राम पंचायत के लिए खास करके एक प्रथा थी जिसका नाम था आयंगर प्रथा। कौन सी प्रथा थी? आयंगर प्रथा। उसी प्रकार अगर हम बात करें नगर पालिकाओं की तो इसका पहला विवरण मेगस्थनीज की जो इंडिका है, मेगस्थनीज जो विदेशी यात्री आया था, ठीक है, इसने अपनी जो पुस्तक लिखी इंडिका, इस इंडिका में इसने जो है खास करके उस समय भारत में जो चोल साम्राज्य हुआ करता था तो उस समय इसने शासन के बारे में कुछ हिंट दिया है। तो ये इंडिका की बात करी। अब इसके बाद बात करें हम धीरे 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 जब ब्रिटिश गवर्नमेंट आई तो ब्रिटिश गवर्नमेंट के समय सोलह सौ सितासी में, छियासी सितासी में पहली बार मद्रास, पहली नगर पालिका बनी मद्रास के अंदर।
मद्रास नगर पालिका का निर्माण हुआ, अंग्रेजों ने बनाई थी पहले। अब ग्राम पंचायत की बात करें तो ग्राम पंचायत अभी बनी नहीं है। सत्रह के रेगुलेटिंग एक्ट में जमींदारी सिस्टम से संबंधित जो गाँव से रिलेटेड था कि एक जमींदार होगा, बनेगा, तो उसको भी कहीं ना कहीं स्थानीय शासन से जोड़ा जाता है। इसके बाद यदि हम बात करते हैं खास करके ग्राम पंचायत और इनके संदर्भ में, तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट फैक्ट है वो ये कि जो लॉर्ड रिपिन था, लॉर्ड रिपिन लॉर्ड रिपिन ने अपना एक घोषणा पत्र दाखिल किया और इस घोषणा पत्र के द्वारा इसने स्थानीय शासन को जो है मान्यता देने की बात करी। इसलिए स्थानीय शासन का जनक, एक शब्द लिखा है मैंने, जनक किसको कहा जाता है? लॉर्ड रिपिन को कहा जाता है। हिस्ट्री की बात कर रहे हैं, यानी अभी हमारा देश आजाद नहीं हुआ है, जो पहले हो रहा है, यानी कि इस प्रकार के कामकाज जो हो रहे हैं उनके बारे में चर्चा कर रहे हैं, चाहे वो अयंगर हो, चाहे मेगस्थनीज की इंडिका हो, या फिर लॉर्ड रिपिन हो। इसके बाद 1907 में, 1907 में, ये अठारह का घोषणा पत्र था, ठीक है। 1907 में हब हाउस, हब हाउस, ठीक है, ये एक अध्यक्ष थे जिनके समय में एक रॉयल कमीशन, रॉयल, रॉयल आयोग, रॉयल आयोग जिसको शाही आयोग के नाम से भी जाना गया है, इसका संबंध भी किससे था? ग्राम पंचायत और नगरपालिका यानी स्थानीय शासन से था। इसके बाद जो इंपोर्टेंट पार्ट है, खास करके 1909 का, 1919 सॉरी, महत्वपूर्ण द्वैत शासन, द्वैत शासन यानी कि डबल गवर्नेंस कहां पर? प्रांत में, यानी प्रांतों में जो द्वैत शासन शुरू हुआ 1919 के अधिनियम के द्वारा, अंग्रेजों ने जब 1919 का अधिनियम पारित किया, उन्होंने प्रांतों में द्वैत शासन किया और ये जो स्थानीय सरकार है इसको उस समय ट्रांसफरेबल सब्जेक्ट यानी हस्तांतरित विषय, हस्तांतरित विषय के रूप में खास करके रखा गया है। तो ये कहानी है बेटा यहाँ पर। अब 1919 में जो प्रांतों में द्वैत शासन आता है, ये 1935 में समाप्त होता है बच्चों, और 1935 में केंद्र में शुरू होता है। तो ये तो एक बेसिक जानकारी दी है मैंने। तो सारे बच्चे आप सभी जानते हैं आयंगर प्रथा, मेगस्थनीज की इंडिका, मद्रास नगर पालिका, ठीक है, उसके बाद बंबई और बंगाल में नगर पालिका, उसके बाद 1919 का द्वैत शासन, लॉर्ड रिपिन स्थानीय शासन का जनक, ये सारी हिस्ट्री है। अब इस हिस्ट्री के बाद बच्चों अगर हम बात करें हमारे देश की, तो हमारा देश जब आजाद होने लगा और जब देश का संविधान बन रहा था, यानी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बनने लगा, तो कई सारे लोग थे जिसमें दादा भाई नेहरू जी, महात्मा गांधी, लाला लाजपत राय, श्रीमन नारायण, इन लोगों ने बोला कि ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा मिलना चाहिए। लेकिन जब इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन बना तो हमारे यहाँ पर पंचायतों को खास करके श्रीमन नारायण, श्रीमन नारायण, श्रीमन नारायण, श्रीमन नारायण के अथक प्रयासों के द्वारा, ठीक है, अनुच्छेद 40 में, कहां पर? 40, ठीक है, जो कि भाग चार राज्य के नीति निर्देशक तत्व, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, निर्देशक तत्व, इसका मतलब ये बेटा कि भारत के संविधान में जो भाग चार था ये राज्य के लिए नीतियों के लिए निर्देश देता था। इसमें अनुच्छेद 40 ग्राम पंचायत के गठन के लिए, किसके लिए था? ग्राम पंचायत के गठन के लिए। लेकिन ये जो भाग चार है ये संविधान में ऐसा नहीं कि कंपलसरी के लागू करना ही पड़ेगा, यानी कि अगर राज्य सरकार चाहती है, यानी कि इसमें अनुच्छेद खास करके 36 से इक्यावन तक जितने भी आर्टिकल हैं संविधान में, इनको राज्य सरकार कानून बना के लागू करेगी तभी होगा, उससे पहले लागू नहीं होते। जैसे बिहार में अनुच्छेद सैंतालीस के द्वारा अभी शराबबंदी है, लेकिन बाकी राज्यों में शराबबंदी नहीं है। तो यही है। तो इसके अनुच्छेद 40 में किसको कहां रखा गया? ग्राम पंचायतों को रखा गया। अब यहां पर जो परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से अनुच्छेद 40 बहुत महत्वपूर्ण है, भाग चार है और ग्राम पंचायतों के लिए शुरू के निर्देश और इसके लिए प्रयास किसने किया? श्रीमन नारायण ने। अब इसके बाद बच्चों अगर ग्राम पंचायतों की बात करें तो ग्राम पंचायतों को अभी संवैधानिक मान्यता नहीं मिली हमारे यहाँ पर, ना ही नगर पालिकाओं को, यानी कि संविधान बनके लागू भी हो गया, सब कुछ हो गया, लेकिन हमारे देश में ग्राम पंचायतों को संवैधानिक मान्यता नहीं मिली। अब क्या हुआ बेटा कि ग्राम पंचायतों के लिए एक जबरदस्त कवायद चली कि यार ग्राम पंचायतों के लिए एक बड़ा संघर्ष ग्राम पंचायतों को, आज तो संवैधानिक दर्जा मिला है, लेकिन नगरपालिका और ग्राम पंचायतों को एक बड़ी लड़ाई लड़नी पड़ी। सबसे पहले भारत में वर्ष उन्नीस सौ बावन में बावन विकास खंडों का निर्माण होता है और विकास खंडों के माध्यम से जो है खास करके एक शासन का डेमो लेते हैं, एक तरह से देखते हैं कि देखते हैं कि छोटे क्षेत्रों में एक विकास खंड का निर्माण करते हैं और देखते हैं कि ये ब्लॉक जो है डेवलपमेंट ब्लॉक, इनमें कुछ इस प्रकार की शक्तियां देने से कुछ सुधार होते या नहीं होते। हमारे यहाँ पर जो है बेटा खास करके जब ग्राम पंचायतों के लिए इस प्रकार की शुरुआत होती है तो अमेरिका जो है उसका फोर्ड फाउंडेशन खास करके जो है आकाशवाणी जो है उस जो रेडियो है हमारा, उससे इसके प्रसारण के लिए सहयोग करता है फोर्ड फाउंडेशन अमेरिका। इसके बाद ग्राम पंचायतों और नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा देने की कई बार मांग उठती है, लेकिन ग्राम पंचायतों के संदर्भ में वर्ष उन्नीस सौ सत्तावन में 1957 में 1957 में जब खास करके हमारे यहाँ पर पंडित जवाहरलाल नेहरू भारत के प्रधानमंत्री थे, बलवंत राय मेहता समिति गठित होती है, बलवंत राय मेहता समिति।
मेहता समिति। ये कहती है कि भारत में त्रिस्तरीय, यानी कि इसने त्रिस्तरीय ग्राम पंचायतों को खास करके गठन की बात करी कि नीचे ग्राम पंचायत, फिर उसके ऊपर ब्लॉक, या फिर आपके कहीं उसके तीन नाम है, ब्लॉक भी होता है, जनपद भी होता है, खंड भी होता है, ये सब एक ही नाम है। ब्लॉक पंचायत, खंड पंचायत या जिला पंचायत, तीनों में से आप जो भी नाम आपके राज्य में, प्रांत में है, तीनों एक ही। तो बोले त्रिस्तरीय ग्राम पंचायत, फिर ऊपर ब्लॉक पंचायत यानी जनपद पंचायत या खंड पंचायत, और उसके ऊपर जिला पंचायत। तो ऐसी त्रिस्तरीय पंचायत की बात करी और इन्होंने बोला कि खास करके जो पंचायत है वो सामुदायिक विकास कार्यक्रमों को, किसको? सामुदायिक विकास कार्यक्रमों को बढ़ावा दे, यानी कि सब मिलकर एक साथ विकास के लिए, कोई डेवलपमेंट के लिए काम करें। जैसे अभी हमारे यहाँ पर कोऑपरेटिव बैंक है, सहकारी बैंकों का आपने नाम सुना होगा, यानी एक साथ काम करने के लिए आप कोई प्रोजेक्ट बनाते हो और बैंक के पास जाते हो तो वो आपको पैसा वगैरह दे देती है। तो ये बलवंत राय मेहता गठित हुई। उसके बाद उन्नीस में जाके फिर एक नई कमेटी गठित होती है जिसको अशोक मेहता कहते हैं। अशोक मेहता कमेटी जो है ये बात करते हैं पंचायतों को द्विस्तर की, यानी उसने त्रिस्तर की बात करी, इसने बात करी कि भैया दो स्तर की होनी चाहिए, तीन स्तर की नहीं होनी चाहिए। बोले कि ये तीन तीन स्तर की बनाने का कोई फायदा नहीं। साथ में इसने ये भी बोला संवैधानिक दर्जा हो, क्या होना चाहिए? संवैधानिक दर्जा हो, संवैधानिक दर्जा हो, ठीक है, यानी कि संवैधानिक मान्यता होनी चाहिए, ये बोला। साथ ही इसने ये भी बोला कि जो पंचायतें हो उन पंचायतों का चुनाव दलगत हो। दलगत का अर्थ होता है कि पार्टियां ही चुनाव करवाए, यानी पार्टियां टिकट जारी करे, जैसे हमारे यहाँ लोकसभा विधानसभा के चुनाव होते हैं वैसे ही खासकर इन्होंने दलगत चुनाव की बात करी, ठीक है। साथ ही इसने जो यहाँ पर बोला कि भैया जो पंचायतें हैं उनके साथ एक न्याय पंचायत भी हो, यानी कि गांव में पंचायतों के साथ किसकी स्थापना हो, न्याय पंचायत की भी स्थापना हो। साथ में इन्होंने बाद में बोला कि भैया पंचायतों के लिए जो खास करके जो एस सी एस टी और लोग हैं उनका प्रतिनिधित्व होना चाहिए, इन लोगों के लिए प्रतिनिधित्व के लिए अलग से स्थान का जो है रिजर्वेशन की जो है कहीं ना कहीं बात हो जाती है यहाँ पर अशोक मेहता के अंदर ही। इसके बाद उन्नीस जिसमें आप जीवी राव, कौन सी है? जीवी राव, माफ करिएगा, जीवी राव, ठीक है। उसके बाद जीवी राव ने भी त्रिस्तरीय की बात करी, संवैधानिक दर्जे की बात करी है। उन्नीस सौ छियासी सिंघवी समिति, सिंघवी समिति का भी संबंध पंचायतों से है, ठीक है। इसने जो यहाँ पर द्विस्तरीय जो था सिस्टम, यानी कि ये जो दलगत चुनाव, इसकी मना किया इसने कि दलगत नहीं होना चाहिए, पार्टी पॉलिटिक्स नहीं होना चाहिए, ठीक है। अलग से एक वित्त आयोग होना चाहिए जो कि राज्य का वित्त आयोग होगा और जो पंचायतें हैं इनके करारोपण का काम करेगा। करारोपण का अर्थ होता है टैक्सेशन, यानी कि इनको जो खास करके क्या शुल्क, क्या किस प्रकार के कर वगैरह की शक्तियां हो, इसके संदर्भ में एक अलग से राज्य का अपना वित्त आयोग होगा। तो ये सारी बातें बोली हैं। इसके बाद एक इंपॉर्टेंट कमेटी है जो कि 1989 में है और उसका नाम है थंगून कमेटी। और इस थंगून कमेटी ने बोला कि पंचायतों को डायरेक्ट केंद्र से शक्ति मिले, लेकिन थंगीन कमेटी ने और संवैधानिक दर्जे की बात भी बोली। अब इसी बीच बच्चे मैं बता देता हूं आपको कि जो शुरू में 1957 में 56 57 में जो बी आर मेहता कमेटी थी, बलवंत राय मेहता समिति, अभी तक यहां तक उन्नीस सौ नवासी तक पंचायतों को संवैधानिक दर्जा नहीं मिला है, पंचायतों को संवैधानिक मान्यता नहीं मिली है। जो गांव में आज हम वोट देते हैं, हमारे सरपंच या प्रधान को चुनते हैं, ये मान्यता नहीं मिली है। इससे प्रेरित होकर, बी आर मेहता समिति से प्रेरित होकर 2 अक्टूबर को, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, 2 अक्टूबर है बेटा ये, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट बता रहा हूं, 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को इस कमेटी की सिफारिश से प्रेरित होकर राजस्थान के नागौर में, कहां पर? नागौर, नागौर राजस्थान, ठीक है, में देश की पहली ग्राम पंचायत का गठन हुआ। तो पहली ग्राम पंचायत कहां बन रही बेटा? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को राजस्थान के नागौर में, और इसका शिलान्यास किया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसके बाद ठीक 9 दिन के बाद 11 अक्टूबर को, 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को, ठीक है, 11 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को आंध्र प्रदेश के शादनगर, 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 ठीक है, ये शादनगर के विकास खंड था एक शादनगर, इसमें एक जगह थी महबूब, महबूब नगर, ठीक है, इसके विकास खंड शादनगर में दूसरी सेकेंड ग्राम पंचायत, कौन सी बेटा? सेकेंड, यानी दूसरे नंबर की ग्राम पंचायत का निर्माण हो रहा है कहां पर? आंध्र प्रदेश में। फिर ये अभी इन राज्यों ने किया है, लेकिन अभी संवैधानिक दर्जा नहीं हो सकता है कि ये अपने यहाँ पर जो है पंचायत बनाए, कोई दूसरा नहीं भी बना सकता, यानी इसी संवैधानिक बाय फोर्स नहीं है। अब बेटा ये सारी कहानियां हैं। अब इन सारी कहानियों के बावजूद जो पंचायत और नगर पालिकाओं को संवैधानिक दर्जा देने के लिए वर्ष उन्नीस सौ नवासी से पहले ही चौसठ या पैंसठवां संविधान संशोधन राजीव गांधी सरकार लाती है, लेकिन पारित नहीं हो पाता है। इस वजह से ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा नहीं मिल पाता है। अब आता है बेटा फाइनली इसकी कहानी कि भैया नरसिम्हा राव की सरकार होती है 1992 में, उन्नीस सौ बानवे में, और तिहत्तरवां संविधान संशोधन आता है ग्राम पंचायत के लिए और नगर पंचायत के लिए आता है चौहत्तरवां संविधान संशोधन। और वर्ष उन्नीस सौ बानवे में, यानी कि देखिएगा, ध्यान दीजिएगा, तिहत्तरवां संविधान संशोधन व चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा वर्ष उन्नीस सौ बानवे, नाइनटीन नाइनटी टू, बानवे नहीं नाइनटी टू, ठीक है बेटा, उन्नीस सौ सैंतालीस में मुल्क आजाद होता है। मुल्क की आजादी से लेकर ये देख रहे हो पूरे कितने साल हो गए, कम से कम 45 सालों का संघर्ष है। 45 सालों के बाद ग्राम पंचायतों को संवैधानिक दर्जा मिलता है। समझ में आ गया? इसके संदर्भ में कुछ स्पेशल प्रोविजंस है जो मैं बता देता हूं बेटा। यहां पर अगर हम बात करें प्रावधान, ठीक है, एक टेबल बनाते हैं प्रावधान। यहां पर ग्राम पंचायत, ग्राम पंचायत और यहां पर नगर पालिका, नगर पालिका, ठीक है। बेटा अगर आप हमारे चैनल पर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप लाल बटन दबा के सब्सक्राइब कर सकते हैं, ताकि मैं आपके सामने और भी वीडियो लेके आऊं और आप उन्हें देखें और आपको अच्छा लगे। बाकी आपकी मर्जी है, नहीं भी सब्सक्राइब करोगे तो कोई बात नहीं, गूगल पर सर्च कर करके देख लेना, ठीक है। कौन सा ये यूट्यूब पेड़ भरने वाला है, ठीक है। बाकी देखो, मजे से पढ़ाई करो, ठीक है। बाजीराव सिंघम बन के देश का भला करना। चलिए, यहां पर बात कर रहे थे बेटा हम ग्राम पंचायत और नगर पालिकाओं की। तो देखो, सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो संशोधन, संविधान, संविधान संशोधन, संविधान संशोधन, ठीक है। इसके बाद कब लागू होता है, ठीक है। उसके बाद कितने विषय दिए गए हैं, ठीक है। उसके बाद, सॉरी, विषय से पहले हम देखेंगे कब लागू हुआ, कौन से अनुच्छेद में जोड़ा गया है और फिर कितने विषय दिए गए हैं। फिर उसके बाद कौन सी अनुसूची जोड़ी गई है इनके लिए, अनुसूची यानी शेड्यूल जोड़ा गया है, समझ में आ गया। विषय हो गया, अनुच्छेद हो गया, अनुसूचियां हो गई, और ये जो है खास करके लागू होने की कहानी है, ठीक है। और संविधान के कौन से भाग की बात करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगर विषय के बाद जो है, अगर मैं यहाँ पर लिखूंगा भाग, माफ करिएगा, ठीक है, यहाँ लिखूंगा अनुच्छेद, ठीक है, थोड़ा सिस्टमेटिक हो जाएगा। और यहाँ लिख रहा हूं मैं विषय, विषय यानी सब्जेक्ट, ओके। तो डियर देखिए, ये बनी है हमारी शानदार टेबल। इस शानदार टेबल के अंदर आ, बेटा जो खास करके अगर मैं बात करूं, अब ग्राम पंचायत की बात कर रहे हैं हम सबसे पहले, विलेज पंचायत और दूसरा नगर पालिका। तो हमने कमेटियां देखी, कौन कौन सी थी, बलवंत राय मेहता, अशोक मेहता, ठीक है बेटा, उसके बाद जीवी राव, ठीक है, सिंघवी कमेटी, उसके बाद थंगून कमेटी। तो ये सारी ग्राम पंचायतों से रिलेटेड है, ठीक है। इसके बाद बेटा अगर हम अब इनकी संवैधानिक बात करें तो इसके लिए आया है तिहत्तरवा, ठीक है, और तिहत्तरवा भी कब आया, 1992। और ये इसके लिए कौन सा आया था, चौहत्तरवा संविधान संशोधन, यानी कि संविधान में कौन सा बदलाव हुआ है, चौहत्तरवा। और ये कब आया, 1992। अब ये लागू कब हो रहा है, ये लागू हो रहा है बेटा 24 अप्रैल को। कब लागू हो रहा है, 24 अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे, 1993 और ये 24 अप्रैल को क्या मनाया जाता है? पंचायत दिवस। ये जो बेटा टेबल है, ये जान है ग्राम पंचायतों की। यहाँ से कोई परीक्षा नहीं जो बचती है, चाहे वो आपकी आ, सिविल यूपीएससी के द्वारा जो परीक्षाएँ होती हैं, चाहे वो स्टेट सरकार की नीचे से लेकर ऊपर तक सारी परीक्षाएँ हो, चाहे वो यूजीसी नेट का पॉलिटिकल साइंस हो, सब में जो है खास करके यहाँ से सवाल आते ही आते ही हैं। 24 अप्रैल, और ये जो लागू होता है एक जून को, एक जून 1993 को क्या लागू हो रही है? नगर पालिकाओं को संवैधानिक मान्यता मिल रही है। इसके बाद संविधान के भाग नौ को, भाग नौ, और इसके लिए जो संविधान का भाग है वो है भाग नौ ए, ठीक है। इसके बाद अगर हम बात करें किसकी, अनुच्छेद की, तो बेटा यहाँ पर अनुच्छेद की अगर हम कहानी करेंगे तो आर्टिकल 243 कहां से, आर्टिकल 243 से लेकर अनुच्छेद दो के ओ तक, ठीक है। और यहां पर अनुच्छेद दो पी से लेकर दो जेड जी तक, दो सौ दो सौ ओ तक, दो सौ पी से लेकर दो सौ जेड जी तक। जेड जी किसके जेड जी है? जेड जी नहीं है ये, मतलब ऐसे दो सौ दो सौ ए बी सी डी ऐसे करके दो सौ ओ तक जो है ग्राम पंचायतों के लिए भाग नौ है, ठीक है बेटा। और भाग नौ ए में नगर पालिका है जो ओ के बाद दो सौ पी से शुरू होती है अनुच्छेदों में, यानी संविधान की किताब में इनके बारे में लिखा है, और दो सौ जेड जी तक जाती है। संविधान में बेटा शुरुआत में आठ अनुसूचियां थी, आज जो है टोटल बारह अनुसूचियां हैं। इसमें बेटा ग्यारहवीं अनुसूची, कौन सी? ग्यारहवीं, ग्यारहवीं अनुसूची तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा किसके लिए जोड़ी गई? ग्राम पंचायत। और जो बारहवीं अनुसूची है बेटा, ठीक है, चौहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा किसके लिए जोड़ी गई? नगर पालिका के लिए। और बेटा जो ग्राम पंचायतें थी इनको दिए उनतीस विषय, उनतीस विषय, और जो नगर पालिका है इनको कितने विषय दिए? अट्ठारह विषय। तो ये जो है खास करके यहां पर ये एक इंपॉर्टेंट तालिका है जिससे बेटे आप ग्राम पंचायत और नगर पालिका को जो संवैधानिक प्रोविजंस हैं, इन संवैधानिक प्रोविजंस को लिख भी सकते हैं और समझ सकते हैं। यानी कि ये जो है किस वर्ष जाके बेटा इनको मान्यता मिल रही है? 1992 में। और इससे पहले मैंने आपको पूरी कहानी बताई दी है कि भैया श्रीमन नारायण के अथक प्रयासों से संविधान के भाग, जो भाग कौन सा था, चार, जिसके अनुच्छेद 40 में बेटा वो मान्यता नहीं थी, उसमें बस बोला कि राज्य चाहे तो बना ले नहीं तो बनाए, लेकिन ये कंपलसरी मैंडेटरी हो गई है। अब इसके अलावा बेटा अब हम बात करते हैं, तो एक बार रिवीजन, संविधान तिहत्तरवा ग्राम पंचायत, चौहत्तरवा नगर पालिका, भाग नौ ग्राम पंचायत, भाग नौ ए नगर पालिका, ग्यारहवीं अनुसूची ग्राम पंचायत और बारहवीं अनुसूची नगर पालिका। अब बेटा उन्नीस सौ बानवे के बाद सभी राज्यों ने, उन्नीस सौ तिरानवे चौरानवे ने में लगभग सभी राज्यों ने जो अपने यहाँ पर ग्राम पंचायतों को मान्यता दी, लगभग सारे राज्यों ने।
आज बेटे अगर हम ग्राम पंचायत की बात करें, किसकी बात करें? ग्राम पंचायतों की और नगर पालिका। तो बेटा दोनों के लिए बता देता हूं, ग्राम पंचायत और नगर पालिका दोनों का जो चुनाव होता है इसे राज्य का निर्वाचन आयोग करवाता है। सुनिएगा एक बार, राज्य का निर्वाचन आयोग करवाएगा, स्टेट इलेक्शन कमीशन। इसके लिए अलग से राज्य में निर्वाचन आयोग होता है और राज्य का निर्वाचन आयोग ही इनका चुनाव कराता है। लेकिन अगर आप सोचोगे बेटा कि अभी जैसे मध्य प्रदेश में, राजस्थान में, छत्तीसगढ़ में, ठीक है, और जो पांच राज्यों में चुनाव हुए हैं तो ये चुनाव भारत के निर्वाचन आयोग ने करवाया है। लेकिन जब राज्य के अंदर ग्राम पंचायत और नगर पालिका का चुनाव होता है तो कौन करवाता है? राज्य निर्वाचन आयोग। ग्राम पंचायत और नगर पालिका दोनों में यदि किसी व्यक्ति को चुनाव लड़ना है तो वो उस राज्य की, जिस राज्य में वो चुनाव लड़ना चाहता है, जिस क्षेत्र से, जिस गांव से, वहां की मतदाता सूची में उसका नाम होना चाहिए। वहां की मतदाता सूची में उसका नाम होना चाहिए। और यदि उसकी उम्र कम से कम 21 वर्ष है, कितनी है? 21 वर्ष, ठीक है, यानी कि यहां पर नगर पालिका और ग्राम पंचायत का चुनाव लड़ने के लिए 21 साल चाहिए, तो वो जो है ग्राम पंचायत और नगर पालिका का चुनाव लड़ सकता है। अब देखिएगा बेटा, जो ग्राम पंचायत और नगर पालिकाएं होती हैं इनका कार्यकाल पांच ही वर्ष का होता है। और यदि इनका जो कार्यकाल है उसके बीच में यदि ये कभी बीच में खास करके ब्लॉक हो जाती है या इनका विघटन हो जाता है तो छह महीनों में पुनः पुनर्निर्वाचन की बात है। लेकिन जो पुनर्निर्वाचित होती हैं, जैसे दो साल में कोई ग्राम पंचायत नगर पालिका टूट गई तो जो अगली होगी वो बाकी जितना कार्यकाल बचा है उसका दो साल ढाई साल तक उतने के लिए ही होगी। समझ में आ गया? हाँ, लेकिन यदि लास्ट में कोई साढ़े चार साल में हो रही है और आखिरी में सिर्फ छह महीना बचा है तो फिर उसका छह महीना जो है चुनाव में जो ब्रेक होता है और बाकी सारी पंचायतों के साथ ही उसका चुनाव होगा। अब देखिएगा, राज्य के लिए अलग से बेटा ग्राम पंचायत और इनके लिए राज्य वित्त आयोग है, ठीक है, इनके लिए जो खास करके राज्य निर्वाचन आयोग है, साथ ही इनके लिए एक लेखा परीक्षक भी होता है इनके काम को ऑडिटिंग वगैरह करने के लिए। ये पंचायतों को उनतीस विषय जो है इनमें जैसे कि गांव में पशुपालन हो गया, सिंचाई हो गई, ठीक है, पेयजल हो गया, समझ में आ रहा है। और गांव में जैसे मेले वगैरह होते हैं तो उन मेलों के ऊपर जो सामान्य छोटी सी जो कोई टैक्स या आप जिसे टैक्स मान लो या शुल्क मान लो, वो सबको कलेक्ट करने का मेलों के ऊपर ग्राम पंचायतों का अधिकार दिया है कि किसी गांव में अगर कोई मेला लग रहा है तो रेडी वगैरह से दस बीस रुपया का जो है कुछ एक पर्ची बना के उनसे ले सकता है। तो ये मेले वगैरह का सवाल पूछता है कि मेलों पर कर लगाने की अथॉरिटी है कि नहीं गाँव ग्राम पंचायतों के पास, तो है, ठीक है। अब शहरों की बात करेंगे तो शहर में जैसे बुच्चड़ खाना हो गया, और जो गांव में नहीं है वो शहर में सड़क हो गई, शहर में पेयजल हो गया। तो ऐसे करके 18 विषय के ऊपर जो है नगर पालिकाओं को काम करने की शक्तियां राज्य सूची के विषय से दी गई है। ये राज्य सूची के विषय से दी गई है। अब इसके बाद बेटा हम ग्राम पंचायत और नगर पालिकाओं की आगे की और कहानी दोहराता हूं। तो बेटा ग्राम पंचायत और जो नगर पालिकाएं हैं भारत में, पहले ग्राम पंचायत तीन स्तर की है। ग्राम पंचायत, और सबसे जो नीचे होगा, ग्राम पंचायत की बात कर रहे हैं बेटा, ठीक है? तो ग्राम पंचायत तीन स्तर की है। बलवंत राय मेहता ने जो बोला था उसको हमने एक्सेप्ट किया है। सबसे पहले हमारी ग्राम पंचायत, ठीक है? इस ग्राम पंचायत के ऊपर बेटा आप जो है इसे खंड पंचायत बोलते हैं। खंड पंचायत खंड पंचायत, ये कहीं पर इसका नाम जनपद भी हो सकता है बेटा, जनपद पंचायत, और इसी को ब्लॉक पंचायत, ये पर्यायवाची शब्द है अलग अलग राज्यों में अलग अलग नाम है, और ऊपर जिला पंचायत, ठीक है? तो ये प्रोसेस है। अब यहाँ पर प्रधान या सरपंच या मुखिया, जो भी नाम है, प्रधान हो जाए, सरपंच, मुखिया, सब एक ही नाम है। और यहाँ पर जो है बेटा कुछ वार्ड होंगे, उनके मेंबर्स होंगे। ये जो चुनाव होता है बेटा, ये प्रत्यक्ष होगा, ठीक है? प्रधान का चुनाव प्रत्यक्ष होता है, लेकिन बेटा इसको निर्धारित करने का काम राज्य विधानमंडल करेगा। राज्य विधानमंडल राज्य विधानमंडल, इस बात का मतलब समझिएगा, यानी राज्य विधानमंडल चुनाव ग्राम पंचायतों में कैसे होगा उसका निर्धारण करता है, ठीक है? वो चाहे तो इस प्रक्रिया को बदल सकता है। अब यहाँ पर इसका जो प्रमुख होता है, खंड पंचायत ब्लॉक प्रमुख जो होता है, वो अप्रत्यक्ष चुना जाता है, अप्रत्यक्ष। सदस्य हर जगह जो है का प्रत्यक्ष ही चुने जाएँगे। और यहाँ पर भी जो जिला पंचायत का अध्यक्ष होगा, ये अप्रत्यक्ष होगा, ठीक है, इनडायरेक्ट होगा, ठीक है, और सदस्य जो होंगे उनका चुनाव प्रत्यक्ष होगा। ये कहानी है अध्यक्ष, ये अध्यक्ष की है, ठीक है, ये यहाँ पर अप्रत्यक्ष प्रमुख की है, और यहाँ पर जो नीचे किसकी बात हो रही है, जो जनपद या ब्लॉक पंचायत की चुनाव की कहानी हो रही है। बेटा ग्राम पंचायत क्या होती है कि तीनों कंडीशंस हैं, ठीक है, कई सारी ग्राम पंचायतों से मिलकर एक खंड पंचायत बनती है और एक जिले में कई सारी खंड पंचायत हो सकती है जिससे एक जिला पंचायत का निर्माण होता है। अब ये जो कंडीशंस हैं ये इनके चुनाव की कहानी है, ठीक है, और ये सारा का सारा काम राज्य विधान मंडल के अधीन होता है। किसके अधीन होता है? राज्य विधान मंडल के अधीन होता है। राज्य विधान मंडल के द्वारा ही ये सारा काम होता है। यानी सारी जो संविधान ने जितनी भी तिहत्तरवें संविधान शक्ति दी है वो सारी किसको दी है? राज्य विधान मंडल को दी है। अब बेटा संविधान में अनुसूची पांच में, अनुसूची पांच की बात कर रहा हूं मैं, कुछ इंपॉर्टेंट बातें सुनिएगा। अनुसूची पांच में अनुसूचित क्षेत्र हैं, अनुसूचित क्षेत्र जो हमारे कुछ ट्राइबल एरिया हैं जहां पर अनुसूचित जनजातियां हैं, जैसे छत्तीसगढ़, झारखंड या जो बहुत सारे, तो अनुसूची पांच में जो अनुसूचित क्षेत्रों की घोषणा करी है, यहां पर ग्राम पंचायतों को लागू नहीं किया गया था तिहत्तरवें संविधान संशोधन से, यानी कि तब लागू नहीं हुआ इस क्षेत्रों में। तो इसके लिए हमने कमेटी गठित की जिसका नाम है दिलीप ये कौन है? हमारा नाम भी यही है, लेकिन हमारा नाम ही याद रखिएगा, इत्तेफाकन यही दिलीप है, दिलीप सिंह भूरिया है। आप हमें कालिया कह सकते हैं, कोई बात नहीं है, ठीक है। तो ये लेकिन ये भूरिया है, ठीक है ना, भूरिया कहने का, ठीक है। तो अनुसूचित क्षेत्रों के लिए कमेटी गठित हुई जिसका नाम था दिलीप सिंह भूरिया, और इसने जो है 1994 के आसपास की कमेटी गठित हुई थी और इसी के इसने अध्ययन किया अनुसूचित क्षेत्रों का, और उसके बाद में एक अधिनियम पारित हुआ उन्नीस सौ छियानवे में जिसका नाम है पेसा अधिनियम। पेसा इसको कहते हैं prevention sorry panchayat extension schedule area. थोड़ा सा प्रोनाउंसिएशन में प्रॉब्लम है बेटा, हिंदी में देखिएगा, पंचायत, पंचायत विस्तार, विस्तार अधिनियम, अधिनियम, ठीक है बेटा। तो यहां पर हो जाएगा आपके अनुसूचित क्षेत्र, अनुसूचित क्षेत्र पंचायत विस्तार अधिनियम, ठीक है, panchayat extension schedule area act nineteen, sorry ये भी गलत लिखा है यहाँ पर, 1996, उन्नीस सौ छियानवे, ठीक है बेटा। तो कुछ ऐसे एरर हो जाते हैं ह्यूमन एरर, तो बेटा ऐसे ह्यूमन एरर होते हैं तो मैं जो कमेंट बॉक्स होता है उसमें पिन करके डाल देता हूँ, ठीक है। कभी कभी पढ़ाते पढ़ाते क्या होता है, माइंड की डाइवर्सिटी अलग हो जाती है। जैसे यार दिलीप अपना नाम आया तो थोड़ा एक्साइटेड हो गया मैं, तो थोड़ा सा क्या हुआ कि यहाँ पर छियासी लिख दिया, तो छियासी नहीं है छियानवे है, ठीक है। तो छियानवे में जो है पेसा अधिनियम लाया गया, फिर ये पारित हुआ और इसने जो है पंचायतों का विस्तार, ग्राम पंचायतों का विस्तार कहाँ किया, अनुसूचित क्षेत्रों में किया। यानी तिहत्तरवें संविधान संशोधन को पेसा अधिनियम के द्वारा कहाँ पर लागू किया गया, ग्राम पंचायतों के लिए लागू किया गया। तो बेटा यहाँ पर ये कहानी थी। अब देखिए ग्राम पंचायत और इनके कार्यकाल से रिलेटेड भी मैंने आपको जानकारी दी है, बाकी नगरपालिका और इनसे रिलेटेड जब भी अगला लेक्चर बनेगा बेटा, कुछ सहकारी समितियां और आपको कुछ जो थोड़ा मिसलेनियस का पार्ट है वो दूंगा। बाकी आप अगर किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आप जो है इस को जो है वीडियो को अच्छे से देखो, मजे से देखो, अपने दोस्तों तक शेयर करो बेटा। और जय हिंद, जय भारत। अपने राष्ट्र और अपने देश के लिए अपने मन में हमेशा जगह रखना, अपने परिवार के विकास के साथ अपने राष्ट्र के विकास के बारे में जरूर सोचना है। मेरे चैनल पर पहली बार आए हो तो लाल बटन दबा के सब्सक्राइब करिएगा, ठीक है। और सब्सक्राइब ना करो तो इंडियन पॉलिटी DILIP SIR लिखकर गूगल पर सर्च करके हमारे साथ आप जो हैं जुड़े हुए रह सकते हैं। बाकी बच्चों अगर आपको किसी भी प्रकार की और भी कोई चीज़ की नीड होती है तो आप बताइएगा, आपको वीडियोस मिलते रहेंगे, आप मेरे साथ जुड़ते रहिए। बहुत सारा प्यार, बहुत सारा धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।